ओम श्यंति, 6 अक्टूबर की शुरुतानमा सुकस हो गयता है, परमात्वा कहते हैं कि समय प्रमान हर कारे में सफल होने वाले, ग्यानी योगी तु आत्मा भवा, ग्यान का अर्थ है समझ, समझदार उसे कहा जाता है जो समय प्रमान, समझदारी से कारे करते हुए सफलता को तो समय प्रमान, समय कानुसार जो हम हर चीज टाइम पर करते हैं, अगर हम कल कल करते रहेंगे तो काल खा जाता है जैसे प्रमात्वा कहते हैं लेकिन अगर हम जो चीज अभी करने, उसको अभी के अभी करें, लेट ना करें, डेले ना करें और फिर ये बहाना ना माने की जो होता है अच्छे क्ले होता है, क्योंकि हर चीज कल भी करने से अच्छे से हो सकती थी, जो आज हमने पोस्कोन कर दी तो प्रमादर कहते हैं कि समय को महत्वदे, समझदार की निशानी है वे कभी धोका नहीं खा सकते अगर और योगी की निशानी है clean और clear बुद्धी उनको पता होता है कि उनको क्या चाहिए क्या करना है और क्या करने से अच्छा होगा सिर्फ अपना इनी और कभी तो वो तरिकाल दर्शी भी होते हैं जिसकी बुद्धी clean और clear है वे कभी नहीं कहेगा कि पता नहीं ऐसा क्यों हो गया क्योंकि master रचेता जो आत्मे होती है जो कि योगी आत्मे होती है उनके पास में थी ताकत होती है कि वो जो सोचते हैं वो वही होता है और अगर कुछ होने वाला होता है उसकी बनक उनको पहले होती उसके अनुसार वो फिर एक नया फिर से step ले लेते हैं मलो पहले ही आगे दस कतम पहले चल रहे होते हैं यह शब्द ज्यानी और योगी आत्मा है नहीं बोल सकती हैं कौन सा शब्चर पता निगर कैसे हो गया मैं तुर्ण इसा Łkenntस नहीं सोच था नहीं बोल सकती वोे ज्यान और योग को हर कॉल्ध कर्म में लाती हैं तो परमात्म से केनेक्टर रहती हैं सिक्सेंस उनकी छटी इंद्री जागरत रहती है, उनको कुछ होने से पहले ही उनको मैसूस हो जाता है, और वो कभी ये बाना नहीं मार सकते कि पता नहीं, करना नहीं चाहते थे हो गया, बोलना नहीं चाहते थे बुद दिया, क्यूं हो गया पता नहीं, ऐसे तो नहीं होना उनकी पास में ऐसे भाने नहीं होते हैं, उनको हर चीज का सठी का अंसर होता है, उनकी पास में, अपने लिए हैं, हम श्यांती